हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका आपके अपने चनल फरिस्ता टेक पॉइंट में तो आज हमको ये मिली है रही रही मिली है पुरानी कबाड में पड़ी थी हमारे गर पे तो इस पर कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं देखते हैं इसका क्या बनता है इसका कुलर बनेगा या पंखा बनेगा आप कॉमेंट करके बताना इसमें कुलर बनता है या इसका पंखा बनते है ये मैं लेके आ गया हूँ इसका खोलने का जुगाड़ ये पलास है और ये चाबिया है तो इससे एक एक्सपेरिमेंट करके देखें इसका बनता क्या है अभी तो अभी हम थोड़ी देर वीडियो को रोक लेते है फिर उसके बाद आपको दिखाएंगे बनने के बाद इसका क्या बनता है ये हमारा पंखा तैयार हो चुका है अब देखते हैं ये चलता नहीं अभी इसको लाइट में लगा कर देखेंगे हमारा एक्सपेरिमेंट है वो कामियाब हुआ है नहीं हमने रई का पंखा बनाया देखते हैं अभी इसको लाइट में लगा कर देखते हैं तो ये राईस का में स्वीच तो इसको लाइट में लगाते हैं फिर मैं इस चीज को ओन कर देता हूं अब इसको चला कर देखते हैं ये हमारा एक्सपेरिमेंट हो कामियाब हुआ है अरे वाओ चल गई रही पंखा बन गया इसका तो बहुत पास चलता है दोस्तों ये पंखो बनायों से को ये थोड़ों सो एक्सपेरिमेंट करो खराब पड़ी थी एक अबार्ड में तो थोड़ों बनाया करती हो ठीक है ये चल गई दोस्तों पता नहीं अब मम्मी से पीटाई होने वाड़ी है क्या बाद में ये राइत का पंखा तो बना दिया पर डर लग रहा मुझे तो अभी मम्मी को गुस्सा आ गया थोड़ा सा तो देखते हैं दुबारा से इस एक्सपेरिमेंट को चला क बहुत तेज चलती है मेरे से इसका वो बैलेंस ही कापबू में नहीं आ रहा दोस्तों ये तो बहुत फास चल रही है रही का पंखा तो बहुत तेज है ये सारे मॉस्क्यूट बाग गए इससे तो मत्सर सारे साफ हो गए वाव हवाव भी काफी तेज दे रहा है ये तो हमारा एक्सपेरिमेंट हो कामी अब हो गया है वाव बढ़ अच्छा बना आई है फैन तो इसको अभी क्या करेंगे लगाने के बाद मैं आप ओपर लगाने के बाद इसको चला के दिखाओ आप ऐसा करने की बिल्कुल भी कोसिस ने करें वरना आपका भारी नुक्सान हो सकता है कहीं आपको करंट भी लग सकता है या आपकी जो रही है वो भी खराब हो सकती है तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, सेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीज दन्यवाद